हलो दस्तों मेरा नाम इशान है आजम बात करेंगे कि साइलेंट रहने के क्या benefit है साइलेंट रहने के क्या Power इसके बारे में बात करेंगे अपने देखा होगा कि क्याही लोग जो वेल्यू बहुत बढ़ती है उनको लोग सुनने के लिए तरशते हैं और कोई लोग होते हैं जो बिना बात के बोल बोल करते हैं अपना उपिनन देते फिरते हैं तो उनकी बातों को काफी कम सेरसली लिया जाता है तो साइलेंट रहना यानि कि केवल चूप हो जाना ऐसा नही करें और जहां जरूरत है वहां सब्दों का इस्तेमाल करें तो इसका पावर ही कुछ अलग होता है तो पहले बेनिफिट के बारे में बात करते हैं तो पीपल का अटेंडेंस आपको मिलता है आपको लोग सुनना पसंद करते हैं आपको आपकी राय की वेल्यू आपकी जो आप बोलते हैं उसका जो वेल्यू बढ़ जाता है जैसे कि कोई टॉपिक चल रहा होता है और सब डिसकस कर रहे होते हैं तो कई बार कुछ लोग होते हैं जो ओवर अपनी राय देते फिरते हैं ज्यादा बोल-बोल करते हैं तो कुछ लोग उनको सीरेसली नहीं लेते काफ साइलेंट रहते हैं कम बोलते हैं इससे यह होता है कि लोग आपको सुनना पसंद करते हैं लोग आपकी राय की वेल्यू बढ़ाते हैं लोग आप जो कहते हैं उसका वजन पढ़ता है तो साइलेंट रहने से लोगों का अटेंडेंस ज्यादा मिलता है साइलेंट रहने के दूसरे benefit के बारे में बात करें, तो अगर आप silent रहते हैं, कम बोलते हैं, तो ये आपको किसी भी चीज में negotiate करने में काफी helpful रहता है, जैसे कि अगर कोई आप deal sign कर रहे हैं, तो उस वक्त आप negotiate कर रहे हैं, लेकिन कुछ वक्त के लिए अगर आप silent हो जाते हैं, तो सामने वा आपको और offer देना शुरू कर देता है, यानि कि आप जो expect करते हैं, उससे भी कम प्राइज में आपको वो मिल सकती है, आपको ज्यादा benefit मिल सकता है, क्योंकि सामने वाले को ये लगता है कि silent हो गया है, तो आप ये सोच कि आ रहा है, वो ही सोच कर वो सामने वाले आपको better offer दे सकता है, तो negotiation के time पे भी अगर आप थोड़ी time के लिए silent हो जाते हैं, तो काफी benefit रहता है, तिसरा benefit है कि build trust करने में भी silence बहुत helpful रहता है, अगर आप silent रहते हैं, तो सामने वाले व्यक्ति का trust आपके उपर ज्यादा होता है, जैसे example के तोर पर आपको में बताओ कि अग सबाते हैं, या किसी भी व्यक्ति के सथ चाहिए, relation कमयाद है, तो व्यक्ति कुछ बोलता है, वो अपनी बात रखता है, तो जब आप silent होके कि रोक्ति कम है, सुनते ज्यादा है, तो उसको अच्छा लगता है, कि उसकी बात को कोई गौर से सुने, अगर आप silent रहते हैं, कम बोलते हैं और सुनते हैं तो सामने वाले व्यक्ति को ऐसा लगता है कि आप उसकी बात को महत्वदी रहे हैं आप उसकी बात को ध्यान से सुन रहे हैं आप उसकी बात में इंट्रस्टेड है तो उसे अच्छा लगता है तो इससे उस व्यक्ति का ट्रस्ट आपके पर बढ़त यानि कि अगर आपको किसे भी व्यक्ति के ऊपर ट्रस्ट बिल्ड करना हो तो पहले उसे सुने हैं क्योंकि कई लोग अपते हैं जो बहुत ये अपनी बात बताना चाहते हैं लेकिन सामने वाला भी फिर बोले जा रहा है वो भी बोले जा रहा है तो फिर ट्रस्ट बिल्ड न में होते हैं तो अकुछ लोग ऐसे होते हैं कि खुद सवाल करते हैं कि है फिर अपनी सवाल से खातम होने के बाइट वह भर अप्शन में आक मैंने क्रों करते हैं लोग सजब पाता होता जाब मिल गया होता तो यह सवाल रहता है नहीं तो कभी भी किसी से राय मांगो सवाल कूछो तो सवाल पूछने के बाद silent हो जाओ रुख जाओ पहले उसकी राय देखो उससे जवाब मांगो तो आपको ज़ाब मिलेगा क्यों से बोलने का मौबका दोगे तो ही मिलेगा तो कई सवालों का जवाब भी आप आसानी से पता लगा सकते हैं कई बार जो हमारे समझ सकती के बाहर होते हैं तो दूसरे को जब हम उचते हैं और सुनते हैं तो महां से भी आंसर मिलता है साइलेंट हो जाने से साइलेंट रहने से भी काफी सावलों के जवाब भी मिल जाते हैं और पांच बार बेनिफिट है कि सौफ्ट वार है साइलेंट साइलेंट में कई बार क्या होता है यह बार आप जगड के लड़ाई करके ही जीत जाएंगे ऐसा नहीं होता है कई बार होता है कि आप जब साइलेंट रहते हैं सामने वाले को आपकी स्ट्रेटीजी के बारे में ही पता नहीं चलता है कई बार गुस्से में आप यह कर दूंगा या फिर आप जगरते हैं तो इसमें आप क्या आप एक्षान ले सकते हैं वह एक जलग दिख जाती है लेकिन जब समझ नहीं पाता है कि exactly आप बविश्य में क्या करने वाले हैं जिससे आपका जीतने का जो प्रॉबैबिटी है वह बढ़ जाता है तो साइलेंट के बहुत सारे पावर है और यह कुछ पावर से साइलेंट रहने से आपको यह पांच बेनेफिट होते हैं तो आपको सभी हम जब तक आशी बखाव तक हमारे लायफ में प्रॉब्लम हो जाता है क्योंकि हम बोलने के बाद ही तो हम ट्रेप clicked हो जाते हैं नहीं बोले साइलेंट रहते तो नहीं आईसा नहीं हुआ है कि किसी व्यक्तिफ साइलेंट रहा हो और फसा हो हमेशा बोलने से ही लोग फसे हैं तो यह थे साइलेंट रहने के बेनफिट और पावर्स दोस्तों कैसे लगी इंफर्मेशन जरूर बताएगा दोस्तों अगर आपको वीडियो अच्छा लगए तो इसे लाइक किजिए शेयर किजिए और आपनी राइक कॉमेंट में जरूर बताएगा